जब जब ब्रह्मांड में कोई संकट आया, देवी देवताओं ने प्रकट होकर उसे अपनी शक्ति से दूर किया है। पौराणिक ग्रंथों में दस महाविद्याओं का उल्लेख किया गया है। इन्हें पार्वती देवी के दस रूपों के रूप में जाना जाता है। दस महाविद्याओं में एक है माता बगलामुखी। माँ बगलामुखी भयंकर तूफान को रोकने के लिए धरती पर प्रकट हुई थी। जिस दिन उनका धरती पर प्राकट्य हुआ था, उस दिन माँ बगलामुखी जयंती मनाई जाती है। भक्तगण हर साल वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को बगलामुखी जयंती मनाते हैं। इस साल 2023 में बगलामुखी जयंती 28 अप्रैल दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी। माता बगलामुखी की उत्पत्ति के संबंध में एक पौराणिक कथा का वर्णन है। सतयुग की बात है। एक बार पूरे ब्रह्मांड में एक भयंकर तूफान उठा। वो तूफान इतना शक्तिशाली था कि उसके प्रभाव से समस्त प्राणी जगत का नाश हो जाता। इस तूफान से सभी लोगों में हाहाकार मच गया। भगवान विष्णु को जगत के पालनहार के रूप में माना जाता है। सभी देवता, ऋषि, मुनि भगवान विष्णु के पास गए और उन्होंने भगवान विष्णु से इस भयंकर तूफान को रोकने के लिए कोई उपाय करने का आग्रह किया। भगवान विष्णु इस संकट को रोकने के लिए धरती पर आए और सौराष्ट्र देश, वर्तमान में गुजरात में स्थित हरिद्रा नाम के एक सरोवर के पास पहुंचे। वहां भगवान विष्णु ने भगवती माता को प्रसन्न करने के लिए कठोर तपस्या शुरू कर दी। भगवान विष्णु के तप से हरिद्रा सरोवर का पानी हल्दी की तरह पीले रंग में तब्दील हो गया। कुछ समय बाद सरोवर में बगलामुखी के रूप में श्री विद्या प्रकट हुई। भगवान विष्णु ने माता बगलामुखी को परिस्थितियों से अवगत कराया और माता ने शक्तिशाली तूफान का मुकाबला किया और उसका नाश कर दिया। इस तरह माता बगलामुखी ने समस्त प्राणी जगत को नष्ट होने से बचा लिया। सरोवर के पानी का रंग पीला होने के कारण माँ बगलामुखी को पीताम्बरा देवी के नाम से भी जाना जाता है। माँ बगलामुखी जयंती पर देवी की खास उपासना की जाती है। इस दिन माँ की उपासना करने से बुरी शक्तियों से छुटकारा मिलता है। देवी बगलामुखी को पीला रंग बहुत ही प्रिय है। ऐसे में देवी बगलामुखी जयंती के दिन सुबह स्नान करने के बाद पीले रंग का वस्त्र धारण करें। जिस स्थान पर पूजा करनी है वहां गंगा जल छिड़क कर उसे शुद्ध करें। उसके बाद एक चौकी रखकर मां बगलामुखी की मूर्ति या तस्वीर को स्थापित करें। हाथ में पीले चावल, हल्दी, पीले फूल और दक्षिणा लेकर माता बगलामुखी व्रत का संकल्प करें। साथ ही देवी को खड़ी हल्दी की माला भी पहनाएं। पीले फल व फूल चढ़ाएं, पीले रंग की चुनरी अर्पित करें। इसके बाद धूप, दीप और अगरबत्ती लगाएं। फिर पीला मिठाई का प्रसाद चढ़ाएं। बगलामुखी जयंती के दिन माता का मानसिक रूप से ध्यान करें। माता का कोई भी एक मंत्र जो आपको प्रिय है उसका जप करें। बगलामुखी चालीसा का पाठ करें। माता का 108 नाम का पाठ करें। आपके पास जितना भी समय है उसके अनुसार मंत्रों व स्तोत्रों का पाठ करें। अगले दिन सुबह माता का पुनः पूजा करने के बाद ही भोजन ग्रहण करें। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार माता बगलामुखी की आराधना करने से सभी तरह की बाधा और संकट दूर हो जाता है। इसके साथ ही शत्रुओं पर भी विजय मिलती है। माता बगलामुखी की उपासना शत्रुनाश, वाक सिद्धि, वाक विवाद में विजय पाने के लिए की जाती है। यही कारण है कि माता बगलामुखी को सत्ता की देवी भी कहा जाता है।